आज की किलास में डिसकस करते हैं कि कैसे हम क्वाइडन्टल वियरिंग अगर हमें गिवन है तो उसे डबलू सीव में कैसे चेंज करेंगे कमप्टीशन में अक्सर ये सवाल पूछायाता है कि क्वाइडन्टल वियरिंग दे कर हमसे डबलू सीव पूछ सकता है या फिर WCB अगर दे कर हमें Quadrantal Bearing हमें पोछ सकता है तो पिछली लेक्चर में हमने डिस्कस किया था जब हमें WCB दे रखी हो तो Quadrantal Bearing में कैसे चेंज करेंगे उसे Converge कैसे करेंगे आज की लेक्चर में डिस्कस करते हैं कि अगर हमें Quadrantal Bearing दे रखी है तो उसका हम WCB में कैसे Converge करेंगे तो Quadrantal Bearing से WCB में चेंज करने के लिए आप कुछ इस तरीके से देखे हमें लाइन दे रखी है AB और उसकी Quadrantal Bearing है North से 30 degree 25 में इस डारेक्शन में अब जानते हैं Quadrantal Bearing के अंतरगत हमारे चारो डारेक्शन का इंपोर्टेंस है North, South, East, West तो इसलिए हम जब इसका डारेक्शन बनाएंगे तो हम सारी डारेक्शन इसमें हम बना लेगे तो देखे नौर्थ, South, East and West यह हमने चारो डारेक्शन हमने बना ली क्यों क्योंकि Quadrantal Bearing में चारो डारेक्शन का इंपोर्टेंस है तो इस लाइन की कंडिशन कहाँ पर है इस टाइम वो हम खीचते है तो लाइन का नाम है यह भी और North से कितने डिगरी बना रही है अंगिल 30 डिगरी 25 मिनट तो North से हमने क्या किया 30 डिगरी 25 मिनट का एंगिल बना दिया किस की तरफ बनाना है हमें East की तरफ तो हमने देगे North से रेफरेंस में रिटिन हो गया 30 डिगरी 25 मिनट एंगिल बना दिया किस डारेक्शन की तरफ था East की तरफ तो हमने ये angle बना दे लेकिन अब इसके WCB अब यहाँ पर WCB बनाने के लिए हमने ये देखना पड़ेया कि WCB की actual definition क्या है तो WCB का मतलब होता है कि किसी भी line का किसी भी reference meridian और reference meridian कौन सा होता है north south तो ये इसका मतलब ये किया सकते हैं किसी भी line का north south से हमेशा ही clockwise angle जो होता है वही हमारा WCB होता है तो हमने क्या क्या north से clockwise direction में चले जब तक हमारी line नहीं आ गई तो यहाँ से हमारी जो WCB है वही WCB बन जाएगी जो की हमारी इसके Quadrantal Bearing है कब जब हमारा line 0 से 90 degree के बीच में हो तो इसके WCB कितनी हो जाएगी north से कितना angle clockwise 30 degree 25 minute तो इसका आंसर हो गया हमारा 30 degree 25 minute तो इसमें लेकर देता हूँ मैं 30 degree 25 minute इसका हमारा पहले का आंसर हो गया अब बात करते हैं दूसरे की कि line BC का किस तरीके से Quadrantal Bearing दे रखा है तो line BC Quadrantal Bearing जब दे रखियो आप north-south direction खीच लीजे north-south, east-west direction हमने पहली खीच ली अब BC line के condition कहाँ पर है वो देखना पड़ेगा तो Quadrantal Bearing बोल रहा है कि south से south से BC line कहाँ पर है south से 45 degree 10 minute यानि किस तरफ south से तो best भी हो सकता है east भी हो सकता है लेकिन direction पता है हमें पहले से east की तरफ तो south से east की तरफ 45 degree 10 minute हमने भी बना दिया यानि जो BC line मैंने जो बनाई है ये south से 45 degree 10 minute के एंगल पर बनी होई है तो फिर इसमें हम WCV में से केस्टेंज करेंगे WCV का मतलब क्या होता है हमेशा north से clockwise direction जब तक की हमारी सर्वे लाइन नहीं आ जाती मैं आपको फिर दुबार रिवायज करा दूँ कि WCV का मतलब है कि सर्वे लाइन का north south से clockwise direction में एंगल तो यहां से यहां तक का एंगल हमें चाहिए तो अभी देखिए north south पूरी लाइन का एंगल कितना होगा 180 degree अब उस 180 degree में से अगर हम इतना माइनस कर दें तो हमें यह मिल जाएगा तो वही करना वही इसके WCV बन जाएगी तो हमने क्या गिया यहां पर 180 degree को हमने कुछ ऐसे लिखा 179 degree 60 minute ऐसा क्यों लिख रहे हैं पिछली लेक्चर में हमने बताया था कि 180 degree को हम इस तरीके से लिख सकते हैं 179 degree 1 degree and 1 degree convert कर सकते हैं 60 minute में तो 179 degree 60 minute हो जाएगा हम ऐसा क्यों कर रहे हैं क्योंकि हम जिसको माइनस करने वाले हैं उसमें degree में भी value है और minute में भी value है तो हमें दोरों को माइनस करने लिए हमें क्या कर नहुगा 45 degree 10 minute हमने माइनस कर दिया तो कितना हो जाएगा 50 minute और यह जाएगा 9 में से 5 minus जाएगा तो 4 और यह जाएगा 3 और यह जाएगा 1 तो हमारा जो answer होगा 134 degree 50 minute तो रेखा जो line हमाई सरवे BC line है उसका whole circle bearing हो जाएगी North से कितना angle है यहां तक clockwise degree है एंगल हमारा कितना दे रखा है 134 degree 134 degree and 50 minute ही हमारा clockwise direction में इस line का angle है नौर्थ से तो यही हमारी क्या हो जाएगी इस BC line की W से भी बन जाएगी आगी डिसकस करते हैं third number point पर तो third number point हमारा क्या दे रखा है तो सबसे पहले हुए अगर हमें quadental bearing है तो हम 4 direction को खीज लेते हैं और फिर उसकी situation देखते हैं कि वो कहां पर इस्तित है तो अब जो हमें बोला गया है कि south से 10 degree west की तरफ तो south से 10 degree हमने यह बनाया west की तरफ 10 degree का एंगल हमने बना दिया अब whole circle vision क्या होता है किसी भी survey line का north direction से clockwise angle तो north direction से clockwise angle मतलब यह वाला तो अब इसका मान कैसे निकाल पाएंगे हम north से south यह वाला angle हमारा कितना हो जागा total यहां से लेकर यहां तक का 180 degree और प्लस इन्हों ने यह बतायाएंगे कि यह वाला 10 है तो total कितना हो जाएगा यहां से यहां तक 190 degree तो इसकी जो हमारी whole circle bearing हो जाएगी वो easily निकल आगागी हमारी कितनी हाई 190 degree तो अब हम बात करते हैं next line cd के बाद d e की तो d e कैसे बता रहा है कि north से 36 degree 30 minute and w की तरफ चलना है हमें तो जब भी हमें quadrantal bearing की बात करेगा हम 4 direction वारा diagram बना लेंगे तो north, south, east, west तो north से कितना angle है 36 degree and 30 minute तो हमने north से 36 degree 30 minute west की तरफ हमने angle बना लिया लेकिन हमें wc वी चाहिए wc का मतलब क्या है north से clockwise direction में angle घडी की दिसा में हमें चलना है तो फिर हमने ये angle लेना है तो अब देखिए अब पूरा circle अगर होता तो कितने degree का होता है 360 degree का अब 360 degree में ऐसे अगर हम इतना minus कर दें तो ये वाला angle तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे 360 degree को कुछ ऐसे लिखेंगे 359 degree और 1 degree और 1 degree को change कर लिखेंगे 60 minute तो 360 degree को हम लिख सकते है 359 degree and 60 minute हमने minute में क्यों change किया क्योंकि जिसको minus करने वाले हैं उसमें minute भी mention है तो हमने यहाँ पर लिखा 359 degree 60 minute मैंसे में minus करना है 36 degree and 30 minute तो यहाँ क्या बचेगा 30 minute और यहाँ पर 3, 2, 3 यानि 323 degree 30 minute यानि यह जो हमारा पूरा angle है clockwise direction में north से वो 323 degree 30 minute तो इसकी जो WC भी हो जाएगी वो 323 degree and 30 minute कभी-कभी किसी question में second का भी जिक्र करेगा तो उसमें हम second को भी convert कर सकते हैं देखे इसको और क्या लिख सकते हो आप 179 degree 59 minute और अब जो एक minute बचा उसे हम क्या लिख सकते हैं 60 second अब जिस question में हमें second भी रखा हो उसको इस तरह इसे लिखके अगर आप 360 बाले में देखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं 359 degree इसको लिखते हैं 59 minute अब बचा एक minute एक minute क्या लिख सकते हैं 60 second अब अगर किसी question में हमें second का भी दिया गया है second का भी term है तो आप second में convert करके उसको minus कर सकते हैं तो guys हमारी वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं survey से related अगर आपको completion लेवल पर कोई problem आती है तो आप हमें question या कोई भी अपना doubt comment box में comment कर सकते हैं तो इसलिए please हमारा channel subscribe करें और इस पर comment करें और इसको like अंजाज रस सेयर करें thank you